ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हिंदू धर्म में सावन माह को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। सावन माह भगवान शिव को बहुत ही प्रिय है। यह माह भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। सावन माह पूर्ण रूप से भोलेनाथ को समर्पित होता है। सावन माह में आने वाले सोमवार का महत्व तो हम सभी जानते ही हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि सावन माह में आने वाले शनिवार का भी हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। सावन के प्रत्येक शनिवार को भगवान शिव की आराधना करने से शनि दोष दूर हो जाते हैं। पुराणों के अनुसार भगवान शिव ने ही शनि देव का सृजन किया था। भगवान शिव ने ही शनि देव को न्याय देवता और कर्मफल दाता की उपाधि दी थी। शनिदेव भगवान शिव को अपना गुरु और इष्ट मानते हैं, इसलिए मान्यताओं के अनुसार सावन माह में भगवान शिव के प्रसन्न होने से शनि देव से संबंधित सारी समस्याएं भी दूर हो जाती हैं। शनिवार का दिन शनि देव को समर्पित है, साथ ही यह दिन बजरंग बली को भी समर्पित है। बजरंग बली महादेव के ही एकादश रुद्रावतार हैं, इसलिए सावन माह में आने वाले शनिवार का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। दोस्तों, अगर आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, आप शनिदेव से संबंधित किसी दोष, धैया, साढ़े साती या महादशा से पीड़ित हैं और शनिदेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, या आपके जीवन में, आपकी लाइफ में कई प्रॉब्लमें चल रही हैं, आपकी किस्मत, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, आपको कार्यों में सफलता नहीं मिल पा रही है, या आप किसी रोग से पीड़ित हैं, तो दोस्तों सावन शनिवार का दिन आपके लिए विशेष महत्व रखता है। शास्त्रों के अनुसार सावन शनिवार के दिन थोड़े से पूजन से ही आप भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं। भोलेनाथ की कृपा के साथ ही इस दिन आपको शनि देव और बजरंग बली की भी कृपा प्राप्त होगी। सावन शनिवार के दिन किया गया यह छोटा सा काम आपके दुर्भाग्य को भी सौभाग्य में बदल सकता है। इस दिन थोड़े से प्रयास से ही आप भोलेनाथ के साथ ही शनिदेव को प्रसन्न कर शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत पा सकते हैं। यह छोटा सा कार्य श्रावण शनिवार के दिन करने से बिगड़े हुए कार्य भी बनने लगते हैं और भोलेनाथ की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं सावन शनिवार के दिन कौन से कार्य करने से, किस तरह भोलेनाथ और शनिदेव का पूजन करने से जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं।
दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। और भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए, शनि देव को प्रसन्न करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ हर हर महादेव जरूर लिखें। यूं तो शनिवार को शनिदेव की आराधना करना और उन्हें सरसों का तेल चढ़ाना शुभ माना जाता है, मगर सावन के शनिवार को कुछ खास उपाय करने से दोगुना लाभ होता है। इससे शनि दोष से छुटकारा मिलने के साथ ही भाग्य में भी उन्नति होती है और शनिदेव के प्रकोप से भी बचा जा सकता है। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए सावन के शनिवार के दिन भगवान भोलेनाथ का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। इस दिन भोलेनाथ के शिवलिंग का अभिषेक करने से शनिदेव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शनिदेव से संबंधित दोषों से छुटकारा पाने के लिए भोलेनाथ के साथ ही शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आप सावन शनिवार के दिन सबसे पहले स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके पश्चात एक लोटे में शुद्ध जल लें। अगर गंगा जल है तो थोड़ा सा गंगा जल भी आप इस जल में मिला लें और फिर आप इस जल में थोड़े से काले तिल डाल दें और इस जल से अब आप भोलेनाथ का अभिषेक करें। अगर आपके घर के पास भोलेनाथ का मंदिर है, शिवलिंग है, तो इस जल से आप भोलेनाथ की शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक करते समय पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और महिलाएं ओम शिवाय नमः मंत्र का जाप करें। आपको इस जल से धीरे धीरे जल की धारा से भोलेनाथ का अभिषेक करना है। अभिषेक करने के पश्चात आप भोलेनाथ के सामने एक दीप जलाएं और एक धूपबत्ती जलाएं। अगर मंदिर ना हो तो आपके घर में भोलेनाथ की प्रतिमा है तो आप भोलेनाथ की प्रतिमा का भी इस जल से अभिषेक कर सकते हैं। अभिषेक करने के पश्चात इस जल को आप किसी पेड़ पौधे की जड़ में डाल दें। अभिषेक करने के पश्चात पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र और महिलाएं ओम शिवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। अगर रुद्राक्ष की माला है तो इस मंत्र का आप रुद्राक्ष की माला पर जाप करें और फिर भोलेनाथ को प्रणाम कर कष्टों से छुटकारा दिलाने की प्रार्थना करें। दोस्तों, इस तरह सावन शनिवार के दिन भोलेनाथ का पूजन करने से भोलेनाथ के साथ ही शनि देव की भी कृपा बरसती है। दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है, दुखों से छुटकारा मिलता है और शनिदेव से संबंधित दोषों से भी राहत मिलती है। आपके ऊपर शनिदेव से संबंधित कोई भी दोष है तो उन्हें दूर करने की भोलेनाथ से प्रार्थना अवश्य करें। अगर आपको कोई रोग है तो आप भोलेनाथ का अभिषेक करते समय भोलेनाथ के महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। महामृत्युंजय मंत्र इस प्रकार है।
ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्युमोक्ष्य मामृतात्। आपको इस मंत्र का जाप करते हुए भोलेनाथ का अभिषेक करना है और अभिषेक करने के पश्चात दीपक जलाने के बाद आपको इसी मंत्र का 108 बार जाप करना है। ऐसा करने से भोलेनाथ की कृपा से रोगों से भी छुटकारा मिल जाता है। शनिदेव से संबंधित दोषों से छुटकारा पाने के लिए आज के दिन शनिदेव से संबंधित वस्तुएं जैसे कि काले साबुत उड़द की दाल, काले तिल, काला कपड़ा, सरसों का तेल, इन चीजों का दान करना बहुत ही ज्यादा शुभ होता है। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार किसी जरूरतमंद व्यक्ति हो सके तो किसी विकलांग व्यक्ति को आप इस इन चीजों का दान करें। ऐसा करने से शनिदेव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और शनिदेव से संबंधित दोषों से भी राहत मिलती है। दोस्तों, सावन शनिवार के दिन शनि दोष से छुटकारा प्राप्त करने के लिए भोलेनाथ के साथ ही बजरंगबली का पूजन अवश्य करना चाहिए। इस दिन बजरंगबली के सामने एक दिया जलाकर हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करें और हो सके तो बजरंगबली को बूंदी के लड्डू या गुलदाने का भोग लगाएं। हनुमान चालीसा का पाठ करने के पश्चात अब आप बजरंगबली से हाथ जोड़कर शनि दोषों से छुटकारा दिलाने की प्रार्थना करें। दोस्तों, ऐसा करने से बजरंगबली की कृपा से शनि दोषों से छुटकारा मिल जाता है और शनिदेव प्रसन्न होते हैं और बजरंगबली के भक्तों पर अपनी कृपा बरसाते हैं। दोस्तों, अगर आपके जीवन में लगातार परेशानियां चली आ रही हैं, एक परेशानी खत्म नहीं होती कि दूसरी सामने खड़ी हो जाती है, आप प्रयास कर कर के थक चुके हैं, आपके घर में कलह रहती है, आपको शनि दोष के साथ ही आप पितृदोष से भी पीड़ित हैं, तो दोस्तों आप सावन शनिवार के दिन एक लोटे में शुद्ध जल लें। इस जल में थोड़ी सी काले तिल और थोड़ी सी शक्कर डाल दें। फिर आप एक दीपक लें। आप मिट्टी का या आटे का दीपक ले सकते हैं। आटे का दीपक ले रहे हैं तो आटे में नमक नहीं होना चाहिए। साफ मरे हुए आटे का एक दीपक बना लें। अब इस दीपक में आप एक रुई की बाती लगा के शुद्ध सरसों का तेल भर लें और थोड़े से काले तिल आप इस दीपक में भी डाल दें। अब आप पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाएं। जल चढ़ाने के पश्चात आप इस दीपक को पीपल वृक्ष की जड़ में रखकर जला दें और फिर पीपल वृक्ष की सात परिक्रमा करें। परिक्रमा करने के पश्चात आप पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर सबसे पहले भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें, फिर भगवान भोलेनाथ और बजरंगबली को प्रणाम करें। इसके पश्चात आप पितृदेव और शनिदेव को प्रणाम करें।
अब पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। महिलाएं ओम शिवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। हो सके तो 11 बार आप महामृत्युंजय मंत्र का भी जाप करें। और अगर आपको रुद्राष्टक आता है तो आप रुद्राष्टक का भी पाठ अवश्य करें। ऐसा करने के पश्चात अब आप भगवान भोलेनाथ को प्रणाम करें और पितृदोष और शनि दोष से राहत दिलाने की प्रार्थना करें। पितृदेव और शनिदेव के साथ ही आप भोलेनाथ से जाने अनजाने में की गई अपनी सभी गलतियों की क्षमा मांगें और पाप और दुखों का नाश करने की प्रार्थना करें। दोस्तों, सावन शनिवार के दिन इस तरह पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर पूजन करने से भोलेनाथ अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। इस तरह पूजन करने से भोलेनाथ की कृपा से शनि दोष और पितृदोष से भी राहत मिलती है। शनिदेव और पितृदेव प्रसन्न होते हैं और अपनी कृपा बरसाते हैं। शनिदेव पितृदेव की कृपा से जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं, परिवार में खुशियां आती हैं, दुखों से छुटकारा तो मिलता ही है, साथ ही भोलेनाथ के साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी की भी असीम कृपा प्राप्त होती है और जीवन में चली आ रही धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं, धन का लाभ होता है, आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। दोस्तों, पीपल वृक्ष में सभी देवी देवताओं का वास तो होता ही है। शनिवार और अमावस्या के दिन इसमें पितरों और शनि देव का भी वास होता है, इसलिए सावन शनिवार के दिन इस तरह पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर पूजन अवश्य करें। दोस्तों, सावन शनिवार के दिन सुबह से लेकर शाम तक आप किसी भी समय इस तरह पूजन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें, अगर आप संध्या काल के बाद यह पूजन कर रहे हैं तो आप पीपल वृक्ष पर जल ना चढ़ाएं और पीपल वृक्ष की को स्पर्श भी ना करें। और ध्यान रखें, आपको इस दीपक से आरती भी नहीं लेनी है। दोस्तों, सावन शनिवार के इस विशेष दिन आप इस उपाय को कर इससे लाभ अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और भी यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। और भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर जय भोलेनाथ जरूर लिखें। Thanks for watching. Radhe Radhe, जय शिव शंकर।